स्ट्रीट वेडा फॉललोविंग सेटेस अर फाइनाइट और इंफाइनाइट तो फर्स्ट पाइट इसका सेट आफ अल और नेचर्डल नंबरगों तो all odd natural numbers, तो कहां से start होता है, अगर हम इस set को S को देखेंगे, तो इस set की first entry होगी 1, then second entry 3, then 5, then 7, then 9, then 11, and ऐसी करते करते, 2001 भी आएगा, 2001 भी आएगा, then 2001 भी आएगा, then 2001 भी आएगा, फिर 20,001 भी आएगा, ऐसी करते करते, up to infinite बहुत सारे odd numbers possible होगे, तो हम इस पे exact number of, क्यालते हैं, entries नहीं बता सकते हैं, तो यह कैसा हो गया हमारा, यह हो गया, infinite, तो कितने, यह क्या है, यह set है, यह infinite set है, ओके, अब second part देखते हैं, तो second part है, the set of districts in Assam, तो हमें पता है, किसी भी एक state में, एक fixed number of states होते हैं, districts होते हैं, जैसे, इंडिया में, एक fixed numbers of states हैं, और हर state में, fixed number of districts हैं, तो अगर fixed number of districts होगे, तो कितने हो जाएगा, यह जाएगा, finite set, अब similarly, set of human beings in the world, जैसे हमें पता है, इंडिया में क्या है, 125 crore population है, तो similarly, world में भी कुछ specific population होगी, तो set of human beings in world भी का जाएगा, एक finite set हो जाएगा, अब set of reverse in इंडिया, जैसे हर एक state में कुछ reverse होती हैं, वैसी एक इंडिया में भी total उन सब का summation कर देंगे, तो एक fixed number of reverse मिलेंगी, यह भी एक finite set हो जाएगा, अब set of real numbers between 0 to 10, तो real numbers में हम बात किसके वाद में, अगर हम देखेंगे, तो 0.1 भी एक real number है, और 0.2 भी एक real number है, लेकिन 0.1 और 0.2 के बीच में भी बहुत सारे इंडिया नमबर्स हैं, जैसे 0.11, 0.12, 0.13, 0.14, और अगर हम देखेंगे, 0.1 और 0.11 के बीच में भी बहुत सारे numbers में, वो कैसे, 0.101, 102, 103, तो इस तरीक से किते हैं, इसमें हम देखेंगे, तो infinite numbers होंगे हमारे पास number line में, तो यह कहेगा, यह infinite set है, so this is the answer for this question.